हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब आज हम बनाने जा रहे हैं यह ब्यूटिफल सा कुशन वो भी पुरानी टी-शिर्ट से विदाउट स्टिचिंग तो देखते हैं कैसे बनाएंगे इसके लिए हमें चाहिए कोई भी पुरानी टी-शिर्ट पैन, इंच टेप, कैची और न्यूस पेपर तो आएए स्टार्ट करते हैं टी-शिर्ट को किसी फ्लैट सर्फेस पे बिच्छा लेंगे उसके बाद में उसके लंबाई और चाड़ाई ले लेंगे अब हम न्यूस पेपर लेंगे, जो कि डबल साइड होगा उसको नीचे किसी फ्लैट सर्फेस पे बिच्छाने के बाद में हम उस पे हार्ट शेफ ड्रॉ करेंगे कट करने के बाद में ये कुछ इस तरह का दिखेगा मेरी टी-शेफ काफी लंबी चौड़ी थी, ये बड़ी साइस की थी तो इसलिए मैंने काफी बड़ा साइस का हार्ट बनाया है अब वैसे टी-शेफ पे रखूँगी टी-शेफ में मैंने ये हार्ट शेफ का न्यूस पेपर जो कट किया था उसे रख लिया है इसकी बाद मैं इसे ड्रॉ कर दूँगी पूरा ड्रॉ करने के बाद में इसको कुछ इस तरह का होगा जिसे मैं कट कर लूँगी इस तरह से मैंने हार्ट शेफ कट कर लिया है, ये डबल है दो पीस लिये हैं हमने जितनी भी आपकी टी शेट की साइज हो उसी के कार्डिंग की हार्ट शेफ कटेगा इसके बाद में इसी से अंदर की तरफ मैंने एक और हार्ट न्यूस पेपर का कट किया है लगवक दो इंच अंदर की तरफ है इस को मैं सर्फ डॉप कर रहे हूं इस तरह से मैंने ग्हुरा घ्रट याने और इसको कट नहीं करना अब हम सिजर लेंगे और सिजर की हेल्प से इसको यहां से लेके जो हमने ड्रॉब किया है वहां तक कट करेंगे बिल्कुल पास पास इसके कट करते चले जाना है यह पूरा इस तरह से कट करना है हमें हमें पूरा अलग नहीं करना है बस यहां तक हमें कट करते हुए चले जाना है यह हमने पूरा कट कर लिया है अब हम यह दो पार्ट है अब इसको लेंगे और आगी का और पीछी का जो पार्ट है इसको सिंपल कुछ नहीं करना है इसको नौट लगाते चले जाना है सिंगल नौट लगाएंगे उसके बाद में एक और नौट लगाएंगे इस तरह से इसको पूरे को नौट लगाते भी जाना है इस तरह से हमें knot लगाने है, थोड़ा सा इतना पार्ट open रखेंगे औ पूरे पर नॉट लगाते हैं चली जाना है, ये पार्ट पर हम open रखा हुँ है इस के बाद हम इस तरहता फाइबर लेंगे और उसको इसके अंदर ऐसे फिल करेंगे थोड़ा सा लेके और इसके अंदर फाइबर फिल करने के बाद की कुछ इस तरह से दिखेगा हमारा और यह जो ओपन पार्ट है इसको हमें वैसे ही नॉट लगा की डबल नॉट लगा के प्लोज कर देना है हमारा यह ब्यूटिफुल सा कुश्चन रेडी हो जाता है आप सोचेंगे कि हमने टी शिर्ट में से कुश्चन तो बना लिया और यह जो बच्चे हुए पार्ट से हमारे उसका हम क्या करेंगे तो देखिएगा नेक्स्ट वीडियो में कि हम इसको कैसे यूज लेंगे तो फ्रेंग्स आपको मेरा यह वीडियो कैसा लगा पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब और शेयर करना मत भूलेगा थैंक यू थैंक यू फर वाचिन